हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं एकदम चटपटा और टेस्टी से नाश्ते की रेसिपी। तो इसे हम घर की चीज़ों से बनाने वाले हैं। तो ये हम क्या करेंगे, एक बाउल ले लेंगे और बाउल में हम डाल रहे हैं आधा कप सूजी। तो सूजी कोई सी भी हो, बारीक हो, मोटी हो, आप किसी भी सूजी से इसे बना सकते हैं। और उसके बाद आधा कप ही हम पानी ले लेंगे। तो पानी हमने गर्म करके लिया है, ठंडा पानी नहीं है, ये गर्म पानी है। तो इससे क्या है कि हमारी जो सूजी है वो अच्छे से भीग जाएगी। तो इसको क्या करेंगे, ऐसे मसलते हुए और बढ़िया सा इसे मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें कोई भी गुठली ना रहे। तो थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसे मिक्स करते रहेंगे। तो ऐसे करके और बढ़िया सी फूल जाएगी गर्म पानी में अगर हम ऐसे घोलेंगे सूजी को। तो बहुत ही टेस्टी बनता है ये नाश्ता और पाँच मिनट में बनके तैयार हो जाता है। कोई भी झंझट नहीं है इसे बनाने में और कुछ भी आपको लाने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल घर की चीज़ों से हम इसे बनाने वाले हैं। तो ऐसे घोलते हुए और पूरा ही पानी हमने डाल दिया है इसमें। तो इसको क्या करेंगे कि रेस्ट पे रख देंगे थोड़ी देर के लिए, दस मिनट के लिए। तब तक सूजी अच्छे फूल जाएगी। तो ये दस मिनट हो गए हैं, उसके बाद हम प्लेट हटा लेते हैं और इसको एक बार चेक कर लेंगे। तो ये आप देखिए बिल्कुल बढ़िया सी सूजी फूल गई है और एकदम लग रही है सॉफ्ट सी। तो इसको थोड़ा मसल लेते हैं ऐसे करके ताकि ये बढ़िया सी हो जाए। ऐसे मसल लेंगे करछी से ही दबाते हुए। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ी पानी और डाल लेते हैं क्योंकि ये थोड़ी गाढ़ी लग रही है, और इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से। तो ऐसे ही फेंटते हुए और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। उसके बाद हम इसमें कुछ चीज़ें ऐड कर लेंगे। तो थोड़ा सा हमने आधी गाजर को बारीक कट कर लिया था, इसे डाल देंगे। और आधे प्याज को हमने बारीक कट कर लिया था, उसे भी डाल देंगे। तो सब्जियां आपके पास जो भी हों वही आप डाल सकते हैं। तो इसमें दो हरी मिर्ची डाल देंगे कट करी हुई, और थोड़ा सा अदरक को हमने ग्रेट कर लिया था तो उसे भी डाल देंगे। आप चाहें तो इसमें शिमला मिर्च, टमाटर वगैरह, बीन्स वगैरह वो भी डाल सकते हैं। और थोड़ा सा हम इसमें कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। और एक आलू को हमने ग्रेट कर लिया था उसे भी डाल देंगे। तो उबला हुआ आलू है ये, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ताकि ये आलू भी अच्छे से बैटर में मिक्स हो जाए। जो भी सब्जी हमने डाली है मसाले तो वो अच्छे से मिक्स हो जाए ऐसे करके।
तो ये अच्छे से फेंट के हमने इसे मिक्स कर लिया है। ये आप देखिए तो बिल्कुल ऐसे ही बैटर हमें चाहिए। उसके बाद हम नमक डाल लेंगे इसमें स्वाद के अनुसार। थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल लेंगे। थोड़ा सा हम भुना जीरा पाउडर डाल लेंगे। थोड़ा सा चाट मसाला डाल लेंगे। तो मसाले आपको जो भी पसंद हो वही आप डाल सकते हैं इसमें। तो हम थोड़ी ही मसालों से इसे बना रहे हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ऐसे करते हुए और बढ़िया सा मिक्स कर लेंगे ताकि पूरे बैटर में जो मसाले और नमक वगैरह हमने डाला है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ये अच्छे से मिक्स हो गया है। उसके बाद हमने ये तड़का पैन में थोड़ी तेल गरम कर लिया था। इसमें डाल देंगे आधी चम्मच राई और थोड़ा सा कड़ी पत्ता और इसको थोड़ा सा भुनने देंगे, अच्छी खुशबू आने तक, हल्का सा चटकने देंगे, बढ़िया सा कलर आने तक। तो ये आप देखिए, ये हल्का सा भुन गए हैं। कड़ी पत्ते भी बहुत ही बढ़िया टेस्ट आ जाता है अगर कड़ी पत्ते से और राई से हम ऐसे तड़का मार देंगे। तो इसको तड़के को भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं बैटर में। तो ये अच्छे से हमने मिक्स कर दिया है इसको। अब क्या करेंगे, इसे चलते हैं गैस की तरफ़ लेके। तो इधर हमने पैन रख दिया है। पैन में हम एक चम्मच तेल डाल लेंगे और इसे तेल को अच्छे से फैला लेंगे। तो ऐसे करके और इसे बढ़िया से फैला लेंगे। आप चाहें तो इससे भी कम तेल में इसे बना सकते हैं। और उसके बाद क्या करेंगे, जो बैटर हमने बनाया है उसको हम दो दो करछी डाल लेंगे। छोटी करछी है ये, तो इससे ऐसे डाल के और इसे थोड़ा फैला लेंगे ऐसे करके। तो ये बहुत ही आसान होता है और खाने में एकदम टेस्टी लगता है ये नाश्ता। ऐसे करके अगर आप बनाएंगे तो आप चाहें तो बच्चों के टिफ़िन के लिए भी इसे बना सकते हैं। और उसके बाद क्या करेंगे, इसे एक डेढ़ मिनट के लिए ढक के रख देंगे बिल्कुल धीमी आंच में। तो एक डेढ़ मिनट हो गए हैं, उसके बाद हम इसे पलट लेंगे। तो इसे लो फ्लेम में ही बनाइएगा, नहीं तो ये एकदम से जल जाएगा। तो ये आप देखिए कितना बढ़िया सा कलर आ गया है और कितना बढ़िया सिक रहा है। तो ऐसे ही हम खोल के ही सेक लेंगे दूसरी साइड से। तो ऐसे थोड़ा दबा लेंगे करछी से तो ये बढ़िया सा सिक जाएगा। तो ये आप देखिए दोनों साइड से हमने बढ़िया सा सेक दिया है इसे। अब हम इसे निकाल लेते हैं। तो दो ही बना के हमने अभी तैयार किए हैं। तो अगर आपको ये नाश्ता थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और कमेंट में हमें ज़रूर बताएं कि आपको ये नाश्ता कैसा लगा। तो ये आप देखिए बहुत ही टेस्टी होता है। आप सॉस के साथ, चटनी के साथ या फिर ऐसे ही भी खाएंगे तो बहुत ही टेस्टी लगेगा। Thank you.